Namaskar Dosto, मेरा नाम है शैलेंद्र, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Shailendra car point में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए इन्फॉर्मेशन लाया हूं renault kiger RXT manual transmission में आने वाले सभी फीचर्स के बारे में। इससे पहले renault kiger के base model और renault kiger के सेकंड base model दोनों ही variant में आने वाले सभी फीचर्स के बारे में वीडियो बना चुका हूं। मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है, आप जल्दी से जाइए और वीडियो देख लीजिए। तो चलिए वीडियो को आरंभ किया जाए। अगर बात करें इंजन के बारे में तो 1 litre 3 cylinder energy petrol engine मिल जाता है, जो कि मैक्स पावर 71 bhp की और 96 Nm का टॉर्क प्रोवाइड करता है। 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स इस कार में उपलब्ध कराया गया है, जबकि फ्रंट व्हील ड्राइवर के साथ यह कार आती है। नज़र करते हैं renault kiger के एक्सटीरियर की ओर, तो यहाँ पर आपको फ्रंट ग्रिल क्रोम फिनिश में मिल जाती है। उसके साइड में हेडलैम्प आपको हेलोजन में उपलब्ध कराए गए हैं। साथ ही ऊपर की ओर डी आर एल्स यहाँ पर एल ई डी में मिल जाती है और टेल लैंप्स भी आपको एल ई डी में ही मौजूद कराए गए हैं। और ये यहाँ ब्लैक कलर में दिया गया है, उसी के साथ आपको टर्न इंडिकेटर भी मिल जाते हैं। और हाँ, ओ आर एम यहाँ इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल भी किया जा सकता है। ऊपर की ओर दिए गए रूफ रेल्स कार को एसयूवी वाला लुक जरूर देते हैं। पीछे की ओर शार्क फिन एंटीना और रियर स्पॉइलर कार को स्पोर्टी लुक देने में बहुत मदद करते हैं। इस वाले variant में आपको रियर वॉशर और रियर वाइपर मिल जाता है, लेकिन सैडली रियर डिफोगर यहाँ मौजूद नहीं है। लगे हाथों बूट स्पेस की बात करूं तो best in the segment 405 litres का बूट स्पेस यहाँ पर आपको मिल जाता है और फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 40 लीटर्स की मिल जाती है। इस कार के टायर्स के बारे में बात की जाए तो 195 बाई 60 आर 16 इंच के बेहतरीन दिखने वाले स्टील व्हील्स देखने को मिलते हैं, जिसमें फ्रंट टायर डिस्क ब्रेक के साथ आते हैं और रियर वाले टायर ड्रम ब्रेक के साथ उपलब्ध कराए गए हैं। तो दोस्तों, एक्सटीरियर के बारे में तो हमने सारी बातें कर ली। अब नज़र करते हैं कार के अंदर, यानी इंटीरियर में आपको क्या ऑफर किया गया है। इंटीरियर में सबसे पहले आपको ड्यूअल टोन डैशबोर्ड देखने को मिलता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर फुल्ली डिजिटल दिया गया है, जिसमें आपको 2 electronic trip meter, low fuel level warning, door ajar warning, distance to empty जैसे फीचर्स भी देखने को मिलते हैं। सीटें यहाँ फैब्रिक में उपलब्ध कराई गई है। उसी के साथ ड्राइवर आर्मरेस्ट वो भी स्टोरेज पॉइंट्स के साथ मिल जाता है। रियर सीट में भी आपको आर्मरेस्ट मिल जाता है, वो भी कप होल्डर के साथ। 60-40 स्प्लिट ऑप्शन भी मिल जाता है। हेडरेस्ट फ्रंट और रियर दोनों ही साइड एडजस्टेबल मिल जाते हैं।
ड्राइवर सीट यहाँ आपको हेड एजेस के साथ उपलब्ध कराई गई है। अब नज़र करते हैं आपके कंफर्ट और कन्वीनियंस फीचर की ओर। तो सबसे बड़ा फीचर जो स्टैंड आउट के तौर पे बाहर निकल के आता है वो है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन अब आपको इस वेरिएंट में मिल जाता है। At the same time keyless entry भी यहाँ पर आपको उपलब्ध कराई गई है। एयर कंडीशनर यहाँ पर मैनुअल दिया गया है और पीछे की ओर यानी रियर एसी वेंट्स भी मिल जाते हैं जो कि एक ब्लोअर है। वैनिटी मिरर सिर्फ आपको को ड्राइवर साइड ही मिल जाता है। I R U M day and night दोनों ही ऑप्शन के साथ आता है। दो ग्लव बॉक्स यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं, साथ ही front and rear power window भी मिल जाते हैं। फ्रंट और रियर साइड दो चार्जिंग पॉइंट, कप होल्डर्स भी आपको फ्रंट एंड रियर साइड ही मिल जाते हैं। स्टीयरिंग व्हील यहाँ पर आपको सिर्फ टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ ही मिल जाता है। अब renault kiger RXT variant कितनी सेफ है उसके बारे में बात करते हैं। तो anti lock braking system plus EBD, rear parking sensor, चार फ्रंट साइड एयरबैग जिसमें दो आपको साइड एयरबैग भी मिल जाते हैं, speed sensing door lock, engine immobiliser, child safety lock और आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अब इस वेरिएंट में मनोरंजन के कौन-कौन से फीचर आपको देखने को मिलते हैं उसके बारे में बात करें तो एक 8 इंच का टच स्क्रीन मिल जाता है, 4 स्पीकर प्लस 2 ट्विटर भी आपको यहाँ मिल जाते हैं। रिवर्स पार्किंग कैमरा भी टच स्क्रीन के साथ ही मिल जाता है, साथ में USB and aux cable points और at the same time steering mounted control भी यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। कलर्स ऑप्शन की बात करूँ तो renault kiger manual transmission 5 colour option के साथ आती है, जिसमें Caspian blue, mahogany brown, moonlight grey, planar grey और आइस कूल वाइट, इन 5 कलर ऑप्शन के साथ renault kiger RXT variant को उपलब्ध कराया गया है। तो last but not the least, इस वेरिएंट की प्राइसिंग के बारे में बात करते हैं। तो renault kiger RXT manual transmission New Delhi ex showroom की प्राइसिंग 6.60 लाख से स्टार्ट हो जाती है। तो बस दोस्तों यही था आज के वीडियो में। आपको ये कार कैसी लगी, वीडियो कैसा लगा, कमेंट में बताना ना भूलें। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हैं तो आज ही शैलेंद्र कार पॉइंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।